प्रिय विद्यार्थियों, शिक्षा विभाग हिमाचल प्रदेश की पहल समग्र Career online के आज के वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज का विषय है Career Choice and Development Key Steps. Career के चुनाव और Career में विकास, उसके जो मुख्य कदम हैं, हम आज उनके बारे में संक्षेप में जानेंगे। Career चुनने और उसमें विकसित होने के जो मुख्य कदम हैं वो इस प्रकार हैं। पहला कदम है जानना। जानना किसको? स्वयं को और अपॉर्चुनिटीज को, Career अपॉर्चुनिटीज और एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज को। फिर उनमें से ढूंढना जो आपके लिए सबसे ज्यादा सूटेबल हो। फिर चुनना, क्योंकि हो सकता है आपको बहुत सारे ऑप्शन ऐसे मिले जिसके बारे में आपको लगता हो कि आप उसके लिए सूटेबल हैं, लेकिन आप उनमें से कुछ ही जो है वो चुन सकते हैं। तो जो तीसरा स्टेप है वो है चुनना। फिर जब आपने चुन लिया तो उसमें प्रवेश करने की योजना बनाना, ये सबसे महत्वपूर्ण कदम है जिसके पर बहुत कम लोग ध्यान देते हैं। और जब आपने प्लानिंग बना ली तो उसका एग्जीक्यूशन, उसको आप अमल में लाएंगे, उसके लिए आपको करनी पड़ेगी तैयारी। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं वो सीधे तैयारी करने लगते हैं और इसके पिछले जो स्टेप्स हैं उसको वो अनदेखा करते हैं, जो कि उचित नहीं है। जब आप तैयारी कर लें उसके बाद है फिर प्रवेश उस कोर्स में जिसमें आप जाना चाहते हैं, उस ऑक्यूपेशन में जिसमें आप जाना चाहते हैं। बहुत सारे एंट्री बैरियर्स होंगे, एंट्रेंस एग्जाम हो सकते हैं, इंटरव्यू हो सकते हैं, दौड़ कूद प्रतियोगिताएं हो सकती हैं। तो वो सारी जो बाधाएं हैं आपको पार करके प्रवेश करना होता है। और प्रवेश करना काफी नहीं है, उसको आपने संभालना भी होता है, मैनेज भी करना होता है, क्योंकि आज के जमाने में अनसर्टेनिटीज, अनिश्चितताएं बहुत बढ़ गई हैं। तो जॉब पाना तो मुश्किल हो ही गया है, उसको बना के रखना, उसको संभाल के रखना, उसको बचा के रखना बहुत जरूरी है। और बचाना काफी नहीं है, आपसे उम्मीद की जाती है कि आप उसमें एक्सेल भी करें और बेहतर करते जाएं। और साथ ही एक प्रक्रिया है जो इन सारी प्रक्रियाओं के साथ समानांतर रूप से चलती रहती है, वो है लर्निंग एंड डेवलपिंग। सीखते जाना और विकसित होते जाना। आज के लेबर मार्केट में आज के श्रम की दुनिया में, काम की दुनिया में यदि आप लगातार सीख नहीं रहे हैं तो आप टिक नहीं पाएंगे। आइए इन चरणों को थोड़ा सा विस्तार से समझें। नोइंग, नोइंग बहुत कुछ एक्सप्लोरेशन जैसा है। आपको इमेज दिखाई दे रही है, समंदर में एक जहाज है। ये नहीं पता कि ये जहाज उसको कहाँ ले जाएगा, समुद्र के थपेड़े उसकी क्या गति करने वाले हैं, लेकिन एक्सप्लोर करने के अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। किसके बारे में एक्सप्लोर करना? अपने बारे में। अपने बारे में एक्सप्लोर करना सबसे मुश्किल और सबसे ज़रूरी है। तो आने वाले दिनों में हम सबसे अधिक समय इसी पे लगाएंगे कि हम अपने आप को कैसे जान सकते हैं Career के संदर्भ में। अपॉर्चुनिटीज को जानना। अपॉर्चुनिटीज किन चीज़ों की? कोर्सेज की, करियर्स की, सपोर्ट सर्विसेज की, क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, किन किस तरह के ऑक्यूपेशंस होते हैं, उन सब के बारे में जानना। और Career में हम कैसे प्रवेश करें और कैसे विकसित करें अपने आप को, उसके बारे में भी जानना, उस प्रक्रिया के बारे में भी जानना, ये भी नोइंग का इंपॉर्टेंट पार्ट है। बल्कि ये जो Career Education प्रोग्राम है हमारा, समग्र Career online, वो दरअसल उसी उद्देश्य के साथ ये विकसित किया गया है कि हम अपने विद्यार्थियों को उस प्रक्रिया से परिचय, परिचित करवा सकें जिसके द्वारा वह एक सूटेबल Career में प्रवेश कर सकें और वहां वो एक्सेल कर सकें। फाइंडिंग, ढूंढना। क्या ढूंढना? अप्रोप्रिएट, रेलेवेंट और सूटेबल विषय ढूंढना। आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं कौन सा विषय पढ़ूं। कोर्सेज ढूंढना, ऑक्यूपेशंस ढूंढना और सपोर्ट सर्विसेज ढूंढना। कौन लोग हैं जो मेरी मदद कर सकते हैं, कौन सी वेबसाइट्स हैं, कौन सी संस्थाएं हैं जो मेरी मदद कर सकते हैं, स्कॉलरशिप कौन दे सकता है, किताबें कौन दे सकता है, पेपर के पैटर्न के बारे में कौन बता सकता है, कौन मुझको गाइड कर सकता है। ये सारी चीजें जो है वो फाइंडिंग में। फिर चुनना। चुनना दरअसल मैच मेकिंग है कि जैसे नोइंग में मुझे पता चला कि मैं एक ऐसा व्यक्ति हूं जिसको गणित तो पसंद है लेकिन फिजिक्स नहीं। अब मेरे जैसे लोगों के लिए क्या-क्या ऑप्शन है? हो सकता है बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन हम उसमें से फिर चुनते हैं। यूजुअली क्या होता है कि परफेक्ट फिट, परफेक्ट मैच नहीं मिलता। फिर हम देखते हैं कि सबसे कम इम्परफेक्ट क्या है, हम उसको चुनते हैं और फिर हम डिसाइड करते हैं। इतनी सारी पेंसिल्स है, एक चुननी है तो कैसे चुनते हैं, ये जो प्रक्रिया है। लेकिन ये ध्यान रखना है हमने सिर्फ एक ही नहीं चुननी है, क्योंकि जीवन बहुत ज्यादा अनिश्चित है। आप यदि एक ही चुनते हैं और किसी वजह से आप उसमें प्रवेश नहीं कर पाते हैं तो आपको उसमें दिक्कत होगी। इसीलिए हम हमेशा एक से ज्यादा ऑप्शन चुन कर रखते हैं ताकि हमें फ्रस्ट्रेशन ना हो।
अब जब आपने चुन लिया तो अगला कदम है उसके लिए प्लान करना, इसके लिए योजनाएँ बनाना। सबसे पहले तो Career पाथ चुनना। जैसे मान लो आपने चुना कि आपने दैनिक जागरण या टाइम्स ऑफ इंडिया का एडिटर बनना है, तो अभी आप दसवीं में हैं या ग्यारहवीं में हैं या बारहवीं में हैं, वहाँ तक कैसे पहुँचे, कौन-कौन से रास्ते हैं जो आपको उस जगह तक ले जाएँगे। फिर आप लक्ष्य बनाते हैं, फिर उन लक्ष्यों को प्रायोरिटाइज करते हैं, प्राथमिकता के आधार पर तय करते हैं। सारी, सारे लक्ष्य आप एक साथ नहीं पूरे करेंगे, पहले किसको पूरा करना है फिर किसको पूरा करना है, ये प्रायोरिटाइजिंग है। उसके हिसाब से आप स्ट्रैटेजी बनाते हैं, रणनीति बनाते हैं, फिर समय को शेड्यूल करते हैं, किस वक्त पर आप क्या करेंगे वो आप तय करते हैं, क्योंकि आपके पास समय सीमित है और बहुत सारे गोल्स जो हैं आपको पूरे करने हैं। उसके बाद आप एक्शन प्लान बनाते हैं, स्टेप्स जो हैं आप कौन से उठाएँगे फिर वो तय करते हैं, और इसके लिए आपको कौन-कौन से संसाधनों की आवश्यकता है, जो आपका पिछला जो स्टेप्स था फाइंडिंग उससे लिंक्ड है। आपको पैसे की आवश्यकता है, स्कॉलरशिप चाहिए, हॉस्टल चाहिए, किताबें चाहिए, कोचिंग चाहिए, क्या चाहिए, उन सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत है। लेकिन अब आपको गोल को ध्यान में रख करके उन चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत है। अब एक्चुअली आपकी प्रिपरेशन शुरू होती है। प्रिपरेशन ब्रिक बाय ब्रिक होती है, एक एक ईंट करके दीवार जो है वो खड़ी होती है। प्रिपरेशन कोर्स के लिए, आप जिस कोर्स में इंटर करना चाहते हैं, इंजीनियरिंग में, मेडिकल साइंसेज में, एग्रीकल्चरल साइंसेज में, वोकेशनल साइंसेज में, आप जिसमें भी जाना चाहते हैं उसके लिए तैयारी आप शुरू करते हैं। इंस्टीट्यूशन, कई लोग किसी खास इंस्टीट्यूशन के लिए तैयारी कर रहे होते हैं कि मुझे वहीं पढ़ना है। कई लोग एक खास जॉब की तैयारी करनी है, मुझे बैंक में ही जाना है। कई लोग एक खास Career की तैयारी कर रहे होते हैं। कई लोग अल्टीमेटली पूरी लाइफ की तैयारी कर रहे होते हैं। उसके लिए आपको बहुत सारा पढ़ना पड़ सकता है, आपको नए-नए कौशल सीखने पड़ सकते हैं, स्किल्स सीखने पड़ सकते हैं, बोलने की भी प्रैक्टिस करनी पड़ सकती है, लिखने की प्रैक्टिस करनी पड़ सकती है। बहुत सारे विद्यार्थी प्रिपरेशन के नाम पे सिर्फ पढ़ते हैं, लेकिन जो परीक्षा होती है वो तो आपके लिखित योग्यता के आधार पर निर्णय लिया जाता है उसमें। तो जब आप तैयारी करते हैं तो ये सारी चीजों को हमने ध्यान में रखना है। फिर आप एंटर करते हैं, जो बैरियर है एंट्रेंस का आप उसको क्वालिफाई करते हैं, जो एलिजिबिलिटी है, जो मिनिमम आवश्यकताएँ हैं जिसके बेस पर आप उसके लिए योग्य पाए जाते हैं, वो हम सुनिश्चित करें कि वो सारी योग्यताएँ मुझमें है। फिर जो बैरियर्स हैं, एंट्री बैरियर है, ग्रुप डिस्कशन है, इंटरव्यू है, रिटन टेस्ट है, जो भी है उसकी तैयारी होगी। फिर अपने आप को हम मानसिक रूप से और एकेडमिक रूप से हम तैयार करेंगे। जिस जॉब में जा रहे हैं उनके जो रोल्स में जो मुझे करना है उसकी मैंने तैयारी कर ली है या नहीं की है, ये एंटरिंग है। अगला जो है फिर जब आपने एंटर कर लिया तो फिर हमने उसको मैनेज करना है और उसमें एक्सेल करना है। अभी पिछले स्लाइड में आपने देखा एक बैरियर था, लेकिन आपको पूरे Career के दौरान बहुत सारी बाधाओं को जो पार करते रहना है।
तभी हम Career में ग्रो कर सकते हैं। आपको अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढनी है, अपॉर्चुनिटीज़ बनानी है, नई नई भूमिकाएँ तलाशनी है, अपने लक्ष्यों को, अपने समय को और रिश्तों को, आपके ऑर्गेनाइजेशन के रिश्ते, घर के रिश्ते, उनको संभालना है। समस्याएँ जो आती रहेंगी उनको सॉल्व करना है, नए नए स्किल सीखने हैं, नई क्वालिफिकेशंस लेनी है, नेटवर्क डेवलप करना है, क्योंकि वही नेटवर्क आपको विकसित करने में और नए रोल्स देने में और Career में आगे ले जाने में सहायक सिद्ध होने वाला है। और आपका जो काम का जीवन है और जो आपका व्यक्तिगत जीवन है उसमें बैलेंस करेंगे। ये सारा कुछ करते रहेंगे तभी हम Career को संभाल पाएँगे और उसमें एक्सेल कर पाएँगे। याद रखें, यदि हम सीधे चौथे कदम पे चले जाएँगे तो ये डेंजरस है। जैसे ये व्यक्ति पहले से सीधे चौथे पे चला गया, दूसरा और तीसरा कदम नहीं अपनाया, अपने आप को नहीं समझा, ऑप्शंस को नहीं समझा, सीधे प्रिपरेशन करने लगा, तो वो डेंजरस हो सकता है, मुँह की खा सकते हैं। दूसरी चीज, ये स्टेप्स जैसा आप देख रहे हैं लीनियर लग सकते हैं, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक, बट कई बार बहुत सारे स्टेप्स आपको एक साथ करने पड़ सकते हैं, इसका भी आपने ध्यान रखना है। आप में से बहुतों को लग रहा होगा कि मैंने बहुत सारी चीजें आपसे डिस्कस की है, इतना कुछ कैसे करेंगे। और ध्यान रखें आप कि अब हम आगे आने वाले वीडियोस में हम उन्हीं स्टेप्स की बात करेंगे जो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट्स के लिए जो है वो रेलेवेंट होगा। तो जो अगला वीडियो है वो है getting into a career key steps. Career में प्रवेश करने के चार स्टेप्स कौन से हैं, हम उसमें फोकस करेंगे। अपने कमेंट्स, क्वेरीज, डाउट्स इस आईडी पे भेजें और तब तक आशावान बने रहें, क्योंकि जब तक हमारे सपने जिंदा हैं, हम जिंदा।